हेलो दोस्तों तो आज हम लोग बात करेंगे जोब और बिजनस से रिलेटेड कुछ इंपोर्टेंट पॉइंट के बारे में पॉइंट नमबर वन इन्वेस्टमेंट Most of the businesses में इन्वेस्टमेंट बहुत जाद आता है मान लीजी आपको गार्मिट्स की फैक्टरी लगानी है तो सबसे पहले आपको या तो जमीन किराय पे लेने पड़ेगी या फिर खरीदनी पड़ेगी Employees हायर करने पड़ेंगे और बहुत कुछ वहीं अगर आप जोब में देखें Most of the cases investment कुछ भी नहीं होता सिवाए एक ऐसी जोब के जिसमें आपको किसी skill की requirement होती है जैसे कि engineer बनने में उसके लिए आपको BTEC करने में पड़ती है और BTEC करने में बहुत खर्चा आ जाता Point No.2 Profit अगर आपने एक successful business run कर लिया तो आपको बहुत ज़्यादा profit होगा वहीं दूसरी और आपको जोब में सिर्फ एक fixed amount मिलता है Point No.3 Qualifications बिजनेस करने के लिए आपको कोई भी qualification नहीं चाहिए वहीं अगर आपको कोई जोब करनी है most of the jobs में आपको qualification required होती है Point No.4 Growth अगर आपका बिजनेस success है तो आप काफी अच्छी growth कर सकते हैं property ले सकते हैं गाडियां ले सकते हैं अच्छी अच्छी और जोब यापको एक luxurious life जीने के लिए आफशक होता है वहीं जोब में इतनी growth नहीं मिल पाती आपकी income static रह जाती है अब बात करते हैं दोनों के benefits के बारे में सबसे पहले बात करेंगे jobs के benefit के बारे में अगर आप job करते हैं तो आपके उपर कम जिम्मेवारियां होती है आपको एक fixed time के लिए आना है और अपना एक fixed काम करके कर वापिस जाना है आपके वेक्तितव में बहुत ज़्यादा सुधार आता है अप एक professional आदमी बन जाते हो अब बात करते हैं business के फाइदे के बारे में business का सबसे बहला फाइदा है flexibility आप अपने अनुसार काम कर सकते हैं आपके उपर किसी के अभी दबाव नहीं है आपको अपने मन अनुसार काम करने के authority होती है आपको किसी की permission लेने की जरूरत नहीं होती है तो दोस्तो यह थे कुछ major points अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को like करें चैनल को subscribe करें धन्यवाद